पंजाबी एक्ट्रेस और बिग बॉस सीजन 13 फेम सेलिबर्टी शेहनाज गिल इन दिनों अपने चैट शो देसी वॉइस विद शेहनाज को होस्ट कर रही है इस शो में शेहनाज बड़े-बड़े सेलिबर्टी से बाते करती नजर आती है हाल में शेहनाज के शो में यूट्यूबर भुवन बाम भी गेस्ट बनकर पहुँचे थे भुवन के साथ बातों बातों में शेहनाज ने अपनी शादी और फ्यूचर प्लानिंग को लेकर भी दिल्चस बाते शेयर की है इससे पहले शाहित कपूर के साथ बाचीत में शेहनाज ने बॉइफरेंड बनाने की इच्छा जाहिर की थी बॉइफरेंड पाने की जताई इच्छा भूवन ने जब अपने 15 साल नंबे रिलेशनशिप के बारें बताया तो शेहनाज हैरान रहे गई फिर एक्ट्रेस भूवन से मजाग करती है कि क्या आप उस लड़की के प्यार में इतने पागल हैं और क्या अपना यूट्यूब चैनल और सब कुछ उन्हें ट्रांसफर कर देंगे इस सवाल पर भूवन कहते हैं सब कुछ उसके नाम ही है भूवन की बात सुन शेहनाज रोनी सूरत बना कर कहती है हमें क्यों नहीं मिलता ऐखो ये ऐसा शादी को लेकर ये है शेहनाज की प्लानिंग फिर शेहनाज ने अपने वेडिंग प्लान शेयर किये एक्टरस ने कहा कि लाइफ में हमें नहीं पता कि हमारा फ्यूचर क्या है हमें हर चीज के लिए तयार रहना चाहिए अभी मेरे पास है कुछ चीजे करने के लिए मैं कर रही हूँ आगे जाके मैं काम करते रहने की पूरी कोशिश करूँगी लेकिन अगर मुझे काम नहीं मिल रहा है तो मेरे पास अच्छी सेविंग होनी चाहिए ताकि मुझे भवश में पैसे के लिए दूसरों से भी एक ना मांगनी पड़े जाना है लाइफ में लेकिन मुझे है कि मैं अपनी सेविंग रखूँ फिर एक्टरिस कहती है कि खराफ फ्यूचर की वजह से मुझे शादी न करनी मुझे शादी वगयरा में अभी विश्वास नहीं है मुझे अभी बहुत आगे जाना है लाइफ में हलकिस से पहले जब शेहनास के शो में बॉलिवूड एक्टर शाहित कपूर गेस्ट बन कर आये थे तो एक्टरस ने कहा था कि उन्हें भाई की नहीं बॉइफिन की जरूरत है ऐसे में अब शेहनास की शादी से भरोसा उटना फैन्स को परिशान कर सकता है फिल्म जगद की हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें